बृहस्पति, शुक्र और बुध का कंजक्शन यदि आपके लगन चार्ट में किसी भी भाव में हो तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। देखिए, अगर ये कंजक्शन आपके कुंडली में है तो नॉर्मली हम इस कंजक्शन को सरस्वती योग के नाम से भी जानते हैं और ये योग आपको क्रिएटिविटी और नॉलेज दोनों ही प्रोवाइड करता है। इस कंजक्शन के रहते हुए आप जितना ज़्यादा नॉलेज गेन करने की तरफ जाएंगे उतना ही ज़्यादा क्रिएटिविटी की तरफ भी जाएंगे और उतना ही ज़्यादा अपने स्किल्स को भी आगे बढ़ाने की तरफ देखेंगे। इस वजह से जातक बहुत ही ज़्यादा टैलेंटेड हो सकता है। साथ ही यहाँ देखिए, जो बुध हैं वो इंफॉर्मेशन को रिप्रेजेंट करते हैं, आपकी वाणी को रिप्रेजेंट करते हैं। तो आपका वाणी के द्वारा स्किल बहुत ज़्यादा बढ़ने के चांसेस है, क्योंकि दो ऐसे प्लेनेट हैं जो यहाँ ज्ञान को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, बृहस्पति भी ज्ञान को रिप्रेजेंट कर रहे हैं और बुध भी। अब आपको ये देखना है कि क्या बृहस्पति और बुध ज़्यादा क्लोज हैं या बृहस्पति और शुक्र ज़्यादा क्लोज हैं। यदि यहाँ शुक्र बहुत ज़्यादा क्लोज नहीं है बृहस्पति से तो आपके ज्ञान में बहुत ज़्यादा वृद्धि होती रहेगी लगातार। तो आप पूरी लाइफ एक स्टूडेंट के रूप में, यानी कुछ ना कुछ सीखते रहने की जो आदत है आप में रहेगी और इस वजह से आप एक लर्निंग फेज से हमेशा गुजरते रहेंगे लाइफ में। ये कंजक्शन आपको बहुत सारी एबिलिटीज़ दे देता है। तो इस कंजक्शन की वजह से अक्सर आप फाइनेंशियल मैटर्स में बहुत अच्छे हो सकते हैं। आप कोई ऐसे फील्ड में बहुत ज़्यादा अच्छे हो सकते हैं जहां पर ज़्यादा से ज़्यादा नॉलेज ओरिएंटेड पर्सन्स की आवश्यकता होती है, जहां पर फाइनेंशियल नॉलेज की तो आवश्यकता होती होती है और भी बहुत सारे मल्टीपल जो एरियाज हैं उनमें भी हमें नॉलेज की आवश्यकता होती है। तो यहाँ मेनली यहाँ जो बुध हैं आपको नॉलेज गेन करने में काफ़ी मदद करेंगे, आपको इधर उधर से काफ़ी सारे इन्फॉर्मेशन जुटाने में मदद करेंगे। और बृहस्पति जब साथ हैं तो बृहस्पति की क्वालिटीज़ का उपयोग करके आप उस नॉलेज को बहुत जल्दी ग्रहण कर लेंगे और बुध यहाँ पर आपके टैलेंट को भी बढ़ाने का काम करेंगे। अब अगर बुध यहाँ शुक्र के ज़्यादा क्लोज हैं तो इस केस में हो सकता है आप धन के मामले में बहुत ज़्यादा अच्छे होंगे, आपके पास मल्टीपल इनकम सोर्सेज हो सकते हैं। इस कंजक्शन की वजह से अक्सर आप अपनी क्वालिटीज़ को काफ़ी ज़्यादा इन्हेंस होते हुए देखेंगे, क्योंकि यहाँ जो बृहस्पति हैं, बृहस्पति काफ़ी ज़्यादा एक मल्टीप्लायर इफेक्ट दोनों ही ग्रहों पर डालते हैं। यहाँ पे अब देखना पड़ेगा शुक्र कौन से ग्रह के ज़्यादा क्लोज है। शुक्र जिस भी ग्रह के ज़्यादा क्लोज होगा उससे सबसे ज़्यादा प्रभावित होगा। अगर शुक्र बुध के ज़्यादा क्लोज है तो इस केस में आपको अपनी जो हॉबीज़ हैं उन पे फोकस करना ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि आपकी हॉबीज़ में से ये आपका जो कार्य क्षेत्र है वो डिसाइड हो सकता है कभी-कभी कि आप अपनी कोई हॉबी है उसको एक फुल टाइम वर्क के रूप में या फुल टाइम जॉब के रूप में आप कर सकते हैं। बट यदि यहाँ शुक्र गुरु के ज़्यादा क्लोज हुआ तो रिलेशनशिप वाइज एक अच्छी स्थिति बन सकती है, पार्टनर आपका बहुत सपोर्टिव हो सकता है। अगर शुक्र बृहस्पति के ज़्यादा क्लोज हो तो इस केस में मैरिड लाइफ आपकी काफ़ी अच्छी जा सकती है। इवन मैरिज होने के बाद लक फैक्टर आपकी लाइफ में काफ़ी हावी रह सकता है। बट ये कंजक्शन आपके कौन से भाव में बन रहा है उस पर्टिकुलर हाउस को देखिए। उस पर्टिकुलर हाउस को आप हमेशा बहुत ही अच्छे से एक्सप्लोर कर पाएंगे। उस हाउस से रिलेटेड चीज़ें प्राप्त करना आपके लिए बिल्कुल भी कठिन नहीं रहेगा।
वहाँ पर आप अपना नॉलेज, अपने एफर्ट सबसे ज़्यादा लगाते हुए नजर आएंगे। स्पेशली आपकी जो मेंटल स्ट्रेंथ है, मेंटल जो आपकी क्षमता है और जो आपकी क्रिएटिव स्ट्रेंथ है, उसका उपयोग आप ज़्यादा से ज़्यादा कर सकते हैं। अब बात रही उस भाव से जुड़े हुए रिश्तों की, तो उस भाव से जुड़े हुए रिश्तों में आप हमेशा कॉम्प्रोमाइज़ करते हुए नजर आएंगे। कुछ हद तक थोड़ा तर्क वितर्क भी उन रिश्तों के साथ आपके हो सकते हैं। अब यहाँ बृहस्पति और शुक्र दो ऐसे ग्रह हैं जिनको हम मैरिज के लिए स्पेशली देखते हैं। ये कंजक्शन में बृहस्पति और शुक्र क्योंकि दोनों ही बुध के साथ हैं, तो ऐसे में जैसे किसी स्त्री के चार्ट में या किसी पुरुष के चार्ट में भी अगर ये कंजक्शन होगा तो पार्टनर्स के बीच में आपस में थोड़े बहुत तर्क वितर्क अवश्य होंगे, थोड़ा बातों का लेन देन, विचारों का लेन देन, ये सब होता रहेगा। पर ये कंजक्शन लाइफ को बहुत ही अच्छे से बैलेंस करने, लाइफ को बहुत अच्छे से एंजॉय करने के लिए काफ़ी अच्छा कंजक्शन माना जा सकता है। इस कंजक्शन की वजह से वास्तव में आपकी लाइफ में बहुत सारे मल्टीपल रास्ते आपके लिए खुल जाते हैं, जहां पर आप वास्तव में अपनी क्रिएटिव स्किल्स को, अपनी क्षमताओं को काफ़ी ज़्यादा निखार सकते हैं और उनका प्रदर्शन भी काफ़ी अच्छे से कर सकते हैं। अब आप ये देखिए कि इस कंजक्शन पर किसी अदर जो प्लेनेट है उसका प्रभाव है या नहीं है। अगर किसी अन्य ग्रह का प्रभाव नहीं है तो कुल मिलाकर ये कंजक्शन आपको काफ़ी अच्छे रिजल्ट्स देगा। इसके साथ साथ आप उस पर्टिकुलर भाव के स्वामी को देखिए जिस भाव में ये कंजक्शन बना हुआ है, क्योंकि उस भाव के स्वामी का बहुत बड़ा रोल इस कंजक्शन में रहने वाला है। अगर इन तीनों का ही जो संबंध है अच्छा है या एक ओवरऑल ओके ओके संबंध है उस भाव के स्वामी के साथ, तो ये कंजक्शन जैसे मैंने अभी आपको रिजल्ट्स बताए हैं, ये रिजल्ट आपको जरूर मिलेंगे। साथ ही आपका यहाँ जो बृहस्पति है वो बिजनेस को भी रिप्रेजेंट करता है। बिजनेस को रिप्रेजेंट करने की वजह से आपके पास कोई ऐसा ही बिजनेस हो सकता है जैसे कि फाइनेंस से रिलेटेड बिजनेस हो, जैसे कि कोई नॉलेज से रिलेटेड बिजनेस हो, या फिर आध्यात्मिक कार्य भी आप कर सकते हैं यदि बृहस्पति बहुत ज़्यादा मजबूत है तो। तो ये कुछ प्रभाव रहेंगे इस कंजक्शन के।